अस्सलाम अलेकुम वर्हमतुल्लाही गुबरापातु हूँ लास्ट लेक्चर में हमने स्टड़ी किया था लेविस कॉंसेप्ट अफ बेस हमने अभी तक तीन साइंटिस को स्टड़ी किया है और हीनियस प्रॉंस्टर लॉरी और लेविस हमने इन तीनों की अपॉर्डिंग अप्रॉंस्टर लेविस को देखें कि रहने किस किस तरह इस बेस को डिफाइन किया है उन्हांने अपने डेफिनेशन को किस था इक्स्प्लेइन किया है एक्जाम्पल के साथ एक्वेशन के साथ तुक है आज हम स्टड़ी करेंगे जनरल प्रॉपर्टीज अफ एसेड्स म अडिली जनरल सह मे51 च्रीकर स्टेडि करेंगे और एक लेक्टर रहे हैं फिस्टेटड़ करने वाले अग्ले इंब जनेरल प्रॉपर्टीज आज ए पास दो तरह उता אל प्रॉपर्टीज हमारे पास दो तरह की होती है फ्यूजिकल और केमिकल यह अब फ्यूजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती है कि किसी भी सब्स्टांस की फ्यूजिकल स्टेट कि किसी सब्स्टान्स की फिजिकल स्टेक्ष में स्ट करें फिजिकल प्रॉडेक्ष्ट करें था थी हूं के। इस्ती करें देखा है हमने पीछे भी देख्या है कि इसे क्या है थोड़ा वाइस की थीजिस की पहले थे लगाए स्टी करेंगे और आप ती है शुटांस का मैट्स तैंस की थे हृँ वाज हम देखेंगे ऑर के सबस्टांस को साथ तो सबसे पहले हम देखती है कर रियक्शन विद मैंटल्स जब एसिट्स रियक्ट करते हैं मैंटल के साथ रियक्शन विद मैंटल्स तो यहां में हमारे पास कि रियक्शन विद मैंट्स करते हैं ना की रियक्शन व्यूrá सकूग है पास एक्सक्रोस्स भाद करते हैं ऑपम तरह कौन कुछ तब्स करते हैं तो किस वी घुल एक्शन विद मेंटल्स तो दूसरी चीज में देखें एक वमारे पास डाइलूट ऐसे डाइलूट का वर्ड अगर आगया हम देखें डाइलूट क्या है जनल से इसका कॉंसेट है इसे पुश पढ़ा कि इसेट जो हैं वह हमारे पास घाल की यहें तो तो यह दो चीजे होता है दोनों में क्या होता है कि एतिलीट एंग होगा कि जाधा होगा ज्यादा होगा घ्राइस हुआ कंसंट्रेटिट उसमें हमारा एसीड होता है वह कम होता है तो इसमें ज्यादा कंसंट्रेटिट है अगर यह हमारे हाथ पर गिरे तो ज्यादा हमारा वह हाथ डैमिज हो सकते हैं तो इसमें लिदीव होता है लिकिन दयूत में क्या होता है तो यह विसकल लिए खाहरा है कि महरे पास चुड्रेट्प्रेट्ट अच्छिट्ट होता है पास कि इधर एक्स्प्रोसिक था इधर मौडरेट रिक्शन होता है अब तीसरी बात हम परें कि मेटल्स और एक्स्टार्ट पर अपस में रियक्ट करतें हैं था हमारे पास क्या बनते हैं हमारे पास साल्ट करते हैं ठीक है और हमारे पास hydrogen gas ठीक है हम पार रहे हैं reaction with metals हम acid की properties को study कर रहे हैं हमने acid and metals को जब rate कर रहा है तो explosive हमारे पास जो हमें product मिला अब आगे हम बात करते हैं आपने पहले reaction की तो reaction with metals अगर देखें तो यहां पर लिखाओ आपको बुक पे acid react explosively with metals like sodium potassium and calcium ठीक हो गया however dilute acids hydrofluoric acid और sulfuric acid यह react करते हैं moderately with reactive metals अब moderate में क्या है क्या हमारे का चाहना ने जांपल्स दीए है magnesium है zinc है iron है aluminum है खीक है तो यह अबने है respectively हमें metals दीए है clear अब हम बात करते हैं zinc जो ब्रेंट करता है sulfuric acid के साथ अब हम बात करते हैं जोब हम reaction करवाते हैं अपना zinc का acid के साथ zinc metal है हम यहां पर यहीं पाड़े है कि reaction with metals metal जो हम बात zinc है और acids की properties नों के हम study कर रहे हैं तो acid हमारे पास क्या होगा हमारे पास acid हम यहां पर यूज कर रहे हैं वहाँ sulfuric acid और zinc जब milk के reaction करते हैं तो हम बात क्या हमें चीज़ में होती है उसका mechanism क्या होता है यहां पर study करते हैं अब reaction with metals तो हमारे पास है zinc और zinc के साथ हमारे पास sulfuric acid फिक है अब इसका reaction तो simple जाब पर लिखा है अगर हम वह लिखें तो zinc और sulfuric acid मिलके Z and SO4 बनाते हैं साथ water यानिके zinc sulfate की है zinc sulfate और साथ में हो hydrogen gas अब इसका अगर mechanism देखें तो mechanism के लिए हमें sulfuric acid का open structure लिखेंगे और zinc का देखेंगे इसमें क्या रोल है कैसे चीज़ा पास में रियक्ट कर रही है और कैसे hydrogen gas और यहां से atmosphere में रिलीज हो लिए ठीक है तो sulfuric acid का अगर हम open structure लिखें हमारे पास क्या आता है H2SO4 ठीक है अगर sulfuric acid को वैसे हम देखें तो हमारे पास यह six groups से भी लाउंग करता है ठीक है six groups से भी लाउंग करता है दूसरे स्विए हैं कि हमारे पास प्लास्टिक्स की oxidation स्टेट होती है यहने वेरियेबल oxidation स्टेट्स देते हैं और डिपेंड करता है कि molecule हमारे पास क्या यहां पे बना रहा रहा है है sulfuric acid compound structure एक लिए हमारे पास है sulfur के साथ 4 oxide है um जो हम आपके अटेच हो जाएंगी तो यह था एस्टोसिफोर का जिन्रल स्ट्चिर ठीक हो गया अब तो जीन कहना हमारे पास यह जीन्क यहां पे प्लस टू स्टेट में है ठीक है यह के केमिकल बॉंड फार्मिशन के दुरान यह हमारे पास दो एलेक्ट्रान जो है वो डु जो हो गया अब यहां पर क्या होता है कि O और H और और ऑकसीजन होस्त होता है ने ब्रेक करके चाहिए जीन के साथ ऑपना बना लेता है इसा क्यूं यह प्रफल करती है जीन के साथ इसका बांड जो और यह गळादा क्साथ है कुम और पास बहुंद बने वह भी चर्लिब्यों के एद्भ को इस की छिए लख कहा रहे इस तरह हमारे पास इसका जो बॉंड है यह दोनों बॉंड ब्रेक हो जाते हैं हमारे पास यहां पर क्या मिलता है हमें प्रोड़क्त में ZNSO4 ठीक है तो ZNSO4 हमें मिल गया और साथ यह जो दोनों थे हाइड्रोजन इनने मिलके हमें हाइड्रोजन गैस दी जो कि एट्मॉस्पेर में डिलीज होगी ठीक है तो यह हमने देखा रियक्शन भी अब अगर हम साथ का जनरल थोड़ा सा इंट्रेक्शन लें कि साथ की इडेंटिफिकेशन कैसे की जाते हैं साथ हमारे पस क्या होते हैं छोड़े सा यह एक्स्ट्रा है हम यहां पर जहां पर हमारे पास आए गार जिसके नाम कि आखिर में में स्ट्रेड्रण वinkहां के क्या है से तो एक तो हमारे पस यह हो गया हुशत जहां हमारे इसको करेंगे यह है नाहिट रेट हिर्ड ओगया । धिकरन कि ह Also क्विविव Kings уासका है। कि हमारे इस कंपी यह कि हा है क्लोराइड तो यह हमारे पस क्या हो गया क्लॉराइड यह मैं यहां पर लबजाएंगे यह नहीं कि हमारा है शॉल्ड मुझूद है अब जब भी अस्ति के संफ्यूर्य तु किसके साथ कोई बैस यह कोई भी सॉल्ड जब रेक्ट करते हैं तो तुझा भीड़ादे स्ल्फड करते हैं हम सब्सक्राइब करके देखते हैं कि उसमें जो प्रॉडट्ट बन रहा है एक्टुली वहां पे तोन सा सौर्ट हमारा प्रैजल्ट है ठीक है तो पहला हम देखते हैं सोडियूम सोडियूम जब रियक्ट करते हैं तो मापस क्या बना सोडियूम सल्फेट यह वाला एन ने टू और एसो फॉर प्लस क्या पचा है एट्स तू यहीं कि हाइड्रोजन गैस अब यह हमारा सौल्ट बना है इसको किस तरह नाम देंगे सोडियूम पहले लिख लेंगे सोडियूम सोडियूम सल्फेट यह नहीं कि इस ग्रुप की तुमने रेक्शन से देख लिया कि जहां पर एसोफॉर आएगा उसको किस तरह नाम देंगे पहले मैटल लिखेंगे उसका सिल्फेट जो नाम है एंट पर लिखेंगे दूसरा रेक्शन देखती है हमारे पास है अगर हम नाइटरिक एसिट का रेक्शियूम हाइड ऊकसाइड के साहर तो क्या बनता है हमारे पास पुटैशियूम नाइक्रेट यह नाइक्रेट एंट तुरी किया बचा दो हाइड्रोजन विह बस हैड़ा सुट्मस्ट्रेज में एस यह अवन um सोडियुम हाइड्रोग्साइड सब्सोडियुम हाइड्रोग्साइड आपको है यहां पहुक्त नहीं न में था और चेकिश स World Sempe कहनं पहुत लाइव को स्वक्तिए आपको हम्हां लेखें नहीं फार पम वाटर करां तो sodium chloride जो है यह क्लोरीन आगे अच्करम क्या कहेंगे sodium chloride तो इस तरह हमने पीमो रेक्शन में देखा और इसो फोर होगा तो sulfate कहेंगे NO3 होगा तो nitrate कहेंगे और Cl होगा तो स्कॉं chloride कहेंगे तो यह हमने जन्रल सी बात की है salts कि कि इसमें यह salt मुझूद है तो एसो फोर लास्ट आएगा sulphate होगा NO3 आएगा तो nitrate होगा तो फ्लोराइड होगा clear अब हमने reaction with metals को study कर रहे हैं हमने जीम को sulfuric acid का reaction रहे हैं अब इसी metals के साथ इसका और reaction study करते हैं वह हमारे पास है कि जब aluminum react करता है with LCl यह हमारे पास balanced equation है तो यह अब यह जनरल reaction था अब इस reaction में हम देखने हैं इसका mechanism क्या है तो इसमें हमारे पास जो है aluminum के two moles है ठीक है और HCl जो है वह हमारे पास यहां पर six present है अब अगर HCl का हम open structure लिखें तो हम किस तरह लिखेंगे HCl six है हमारे पास यह और और C-L का bond break करता है ठीक है तो H के पर आजाता है positive charge तो इस यह पर आजाता है negative charge ठीक है तो इन्होंने आपस में sharing कर लेनी है sharing करके इन्होंने कूंट सा हमारे पास जो है वह बांड बनाना है इन्होंने single covalent bond बना लेना है हमारे पास क्या बनगे तीन ऐसे जो है वह तीन एस्टू बनगे तो हमारे यह product तो हमें मिल गया through mechanism अब हमने देखने है कि किस तरह यह chlorine और al 2al यह हमारे पास 2alcl3 बनाते हैं ठीक है तो यहां पर हमारे पास aluminium है वह two times है ऐसे ही है यह हमारे पास इस form में exist करता है अब इसके साथ हमारे पास six जो है वह chloride आइंस भी हमें मिल गए है ठीक है तो इनको अगर हम लिखें तेनो जो है chloride यह हमारे पास ऐसे है ठीक है इदर पर ये aluminium के साथ है ऐसे हमारे पास ऐगे तो इस तहहाँ हमारे पास जो है वह aluminiu Up की होगे ठीक है और Cl3 जो हमारे पास कितने है यहां पर 3 तो 3 Cl भी आगे और 2 Al भी आगे दूसरे Cl की बात करें तो यहाँ पर बाइर ही मेंचन है 2 यानि के 2 दफ़ा Al और 2 दफ़ा Cl जो हैं वो 3 दफ़ा तो 2 दफ़ा Cl तीन दफ़ा भी हो गए और 2 दफ़ा Al भी हमारे पास हो गया तो इस तरह हम कहते हैं के Aluminium जो है वो Acil के साथ रियक्ट करकि हमें 2 Al 3 और साथ में 3 hydrogen gas रहा वो यहाँ पर प्रोवाइड करता है ठीक है अगला reaction हम देखते है reaction with carbonates and bicarbonates तो carbonates और bicarbonates क्या होते हैं सबसे पहले तो इसको देखते हैं carbonates और bicarbonates की identification कैसे की जाती है तो जहां पर हमारे पास किसी चीज़ की आखिर में CO3 आज़े उसको हम कहते हैं यह हमारे पास है carbonates और जहां पर HCO3 आज़े उसको हम कहते हैं यह हमारे पास है bicarbonates यह इसको hydrogen carbonates भी कहा जाता है जहां पर CO3 आगया वो हो गया carbonates जहां पर A9-3 आ गया वहां पर क्या होगया Bicarbonates अब reaction है acid का carbonates के साथ और Bicarbonates के साथ हम ऐसे eizing के साथ जैसे पढ़े किया है यह रिक्टर लिखेंगे उसको open structure लिखेंगे और साथ देखेंगे कौन-कौन सी चीज़ा रियक्ट का रही है कौन से एक तो सॉल्ट में एक कार्बन डायकसाइट और एक वाटर के मालेक्वल्स एस रिजर्ट हमें क्या क्या रिसीव होता है इन तीन देखिएंगे कि हमारे परड़ के साथ चल्य है कैल्शीव कार्बोनीट नुम्हारे पढ़िपने मेंぎतं हुं प्लस सी यो टू प्लस वार्टर यह नहीं कि हम यह कहरें एक सॉल्ट है एक स्यो टू है और एक वार्टर है अब इसका अगर हम मेकनिजम स्टडी करें तो हम क्या करते हैं कैल्शियम करबोनेट के स्ट्रक्चर को ओपन करके लिखते हैं सी के साथ तीन ओक्सीजन है एक दो ठीचैनल अब यह जो है यह इस form में है जो कैल्शियम इंग करते हैं ग्रूप टू से तो यह प्लस वार्टर करता है اسका चार्जियन प्लस तो अब इस ने करना है कि इतने इसने दोनों अक्सीजन को अपने अलेक्टरांज है वो डूनेट करने दूसरी तरफ अगर देखें तो एच सीयल और एच सीयल यह बांड ब्रेक करता है तो इसके पास पॉजिटिव यह पॉजिटिव और यह नेगटिव चार्ज गेन कर लेता है ठीक है क्लोरीन क यहां पर अपने एलेक्टरांज शेयर करता है इनके क्लोरीन इसको फूल करता है और उसका चार्ज नेगटिव हो जाता है हमारे पास अब ने यह बात कर ली कैलशियम ग्रूप 2 से बिलांग कर रहा है और वो दो दो एलेक्टरांज यह वो अपने डूनेट कर रहा है तो ज हहांगे किस तरह होंगे कि Ada ओक ऐसके पास ठीक है ठीक तो यह यहां पर हमारे पास हो जांटा ठाउं कि इसने बॉंड बना लिया विद ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन एंड हाइट्रोजन नेग्टिव चार्ज तो था जैसे प्रोटान साथ आके अटेच हुआ नेग्टिव चार्ज हमारा खत्म हो गया हमारे पास जो चीज बनी वह यह बन गी ठीक हुआ अब दूसरी दरफ हम कहते ह होता है यहां पर oxygen के साथ जो है वह d सब्सक्राइब के लिए कारबन से गार पास तो कारबन होजाएगी तो इस तहां इस तो को ऐसे करके तो वाटर बना लिया दूसरी तरफ यह होती है हमारे पास करबन-डायकसड जो बननी है इसले का खैक है कि हमारे पास के अक्सीजन जो था उसने अपने अलेक्तरों इदर द inté case यह न बंगा तूर किक आरे पास बंगे कार्बन को यहां पे programme अपने पार्यफेब शुरॉरत थी कार्बन Do तो इस तरह हमारे पास चोटा सा मेकनिजम हुआ और हमारे पास जो ऐस बाइप्रोडक्ट के निचीज़े बनी वह कारबंडाय एकसाइट हो रहा हमारे पास वाटर थी अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कार्गोनेट्स और बाइकार्गोनेट्स की ही इसके सेकंड रेक्शन की तो सेकंड रेक्शन में हम और पस क्या होता है हम यहां रेक्शन लिख लेते हैं हमारे पास 2-n-a-a-co3 प्लस सल्फ्यूरिक एसिड चूंके हम पाड़े रेक्शन आफ एसिड विद मैटल्स ठीक है सुल्फ्यूरिक एसिड जब इसके साथ रियक्ट करता है हमारे पास क्या चीज़े बनती है एन ए टू एस ओ फोर प्लस टू सीओ टू प्लस टू वाटर अब यह चीज़े मारे पास बांद रहें है तू एन ए यहां से आया एस सो फोर यहां पर आ गया क्या बचा यह और क्या बचा हमारे पास यह तो एच टू और यह वाला एच दो यह दो हमारे थीक है फोकश दफ are sa novella Glass in the еш थीक है water के मालेकूल प्लिक है कि कैसे निकले के दो हमारे पास थे हित हूँ आफञे हे सीय के ओर तो यह दो रिखावाना जोता यह है तो दफाज यहां तो दो दफार तो यह हो गया हो च्वाजा है थे एक बचाज्ग हमने यह लिख सरहां तो इस जॉनरल सा मेकानिज्म था कैसे sodium bicarbonate sulfuric acid के साथ react करके sodium sulfate बना रहे हैं यह क्या है यह सोटियम sulphate यह सॉल्टियम तो यह पास पास तीन चीज़ें बनती है एक salt, एक carbon dioxide gas और एक water molecule तो वही हुआ, salt बन गया, carbon dioxide बन गया और water molecule आ गया, अब इसी reaction का अगर हम mechanism देखें, कि किस तरहां चीज़ें जो हैं हमारे पास product में बन के आ रही है, क्या आपस में sharing गो रही है और कैसी हमें चीज़ें एंड पे मिल रही है, तो आपने देखा है हमने two moles of sodium bicarbonate लिखे थे, ठीक है, तो इसी तरह हमारे पास product में भी क्या आया, दो CO2 आए और दो ही water molecule आए, ठीक है, तो सबसे पहले हम देखें था हमारे पास sodium bicarbonate का, अगर हम open structure लिखें, तो हमारे पास क्या होता है, C double bond O, ठीक है, और साथ में इदर भी आ गया hydrogen, और इदर ठीक है, अब क्या हुआ हमारे पास, sulfuric acid का, अगर अपन structure लिख लें, तो sulfuric acid है, इस्टो है, तो four, यह, बिसिकली इनके दरम्यान में bond है, जिसने यहां पे break होना है, ठीक है, तो यह bond यहां से break हुआ, और वो bond यहां से break हुआ, यह sodium bicarbonate हो गया, यह हमारे पास sulfuric acid हो गया, clear, अब इसका यह bond, जो है, हम end पे दो-दो चीज़े बन रही है, दो CO2 है, दो water molecule है, हम यहां पर एकठा कर लेते हैं, दोनों को break करते हैं, और देखने कि यह चीज कैसे break होते हैं, यहां पे आती है, कैसे इसका जो है, वोगला procedure, जो है, प्रोसीड हो रहा है, और इसी तरह फिर जो है, इसके case में भी same, वही procedure, वही mechanism जो हो फालो होगा, तो यहां पर क्या हुआ, कि oxygen का और hydrogen का जो bond था, वो break हुआ, यहां पे editing कर लेते हैं, break हुआ, तो क्या हमारे पस आगे oxygen के उपर negative charge आ गया, ठीक है, तो हमारे पास यह जो proton था, जिसने age को उपर positive charge आया, इस oxygen क पास था lone pair, तो यहां से proton निकला, वो इस lone pair के साथ, जिनके इसको donate किया, इसके साथ आके वो attach हो गया, ठीक है, जब attach हो तो हमारे पस क्या चीज़ आई, एन ए, ओ, सी, डेवलबांट, ओ, ओ, के ओपर हमारे पास आके लग गया है, oxygen, और साथ उसके एक, ओ, आख साथ लग हाइडोजन हो, तो हमारे पास एक और हाइडोजन मुझूद है, तो यहां पर जब कोई चीज़ डूनेट करते हैं, तो पास क्या चार्ज आता है, positive, यहां पर positive चार्ज आ गया, oxygen के उपर, ठीक है, अब oxygen ने क्या करना है, oxygen इस state में stable हैं, उसने ये bond है, उसको break कर लेना है, ठीक है, तो हमारे पास क्या बना, ओके, यहां पर में बस दो lone page थे, यह age और यह age, तो हमारे पास water माली कूल जो था, वो तो बन गया, अब देखने के दूसरी स्टोरी क्या है, कि CO2 हमारे पास जो है, वो कैसे बन रही है, और sodium still इसके साथ attached है, sodium किस तरह इदर से जो है, व अब हमारे पास यह oxygen था, oxygen का और sodium, oxygen जो है, यहां पर उसको तरस आज़ता है, इस पे, वो यहां से sodium साथ bond ब्रेक करता है, ठीक है, तो यहां पर क्या बाच गया, NA positive, यह bond ब्रेक हो गया, जैसे ही यह bond ब्रेक हुआ, हमारे पास oxygen को पर क्या चाहर जा गया, negative, वो इसको sodium था, इस sodium ने कहां जाना है, इस sodium ने हमारे पास यह जो oxygen था, जहां से हमने इसकी यहां से पेकेज भी की, यहां से भी की, यहां से की थी, वो प्रोटान चला गया, इसके पास वो आ गया, इदर फिर यह हमारे positive चाहर जाए था, उसने हुद को stable करना था, उसने यह bond ब्रेक करना है, इसके उपर positive negative charge है, तो यह positive negative आपस में एक मिलके bond बना लेते हैं, ठीक है, तो इस तरहां हमारे पास जो है, हमारा इसका mechanism वो start हुआ, और इस तरहां उसकी आपस में sharing हुई, किसने किसको loan पर donate किया, कहां पर क्या attach हुआ, वो किस form में गिया, वो stable थी, या नहीं थी यह सब हमने जो है, वो sodium bicarbonate के reaction में study किया, ठीक है, तो आज हमने study किये हैं, वो है, physical properties दो तरह की है, chemical और physical वो क्या होती है, chemical properties हमने बिसके लिए study करनी थी, उसमें हमने देखा, कि हमारे पास, पहले reaction था, metals के साथ, carbonates का और bicarbonates का, हमने इनका general सा mechanism समझा, और general से reactions थे, हम properties उसमें हम study करेंगे, जो reactions, वो हमारे पास है, reaction with basis and reaction with sulfides and bisulfides, ठीक है, फिर हमारे यहाँ पर रह जाएंगे, acids के uses, वो हम next lecture में study करेंगे, अला आफेज,